नमस्कार, मैं हूं नीलू। तो इजरायल और लेबनान के बीच क्या महायुद्ध की शुरुआत हो चुकी है? क्योंकि इजरायल ने अब तक का सबसे बड़ा एयर स्ट्राइक लेबनान पर किया है। वहीं अगर लेबनान की बात की जाए, hezbollah की बात की जाए, तो उत्तरी इजरायल में hezbollah ने भी जबरदस्त तरीके से रॉकेट दागे हैं। अब क्या आने वाले एक आध दो दिन में कोई बड़ा हमला, कोई बड़ा युद्ध देखने को मिल सकता है? इसी पर बातचीत करने के लिए मयंक मेरे साथ, मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं। मयंक, इजरायल ने अब तक का सबसे बड़ा एयर स्ट्राइक लेबनान पर किया है, यानी कि hezbollah की कमर तोड़ने की कोशिश की गई है। तो क्या आगे आने वाले एक आध दो दिन में हम कोई बड़ा युद्ध देख सकते हैं, hezbollah वर्सेस इजरायल?
देखिए नीलू, जिस महायुद्ध की आहट हो रही थी कई दिनों से, ऐसा लगता है कि अब ये वॉर शुरू होने वाला है और बिल्कुल दरवाजे पे वॉर आके खड़ा हो गया है। हम अगर कल बीती रात की बात करें तो इजरायल की तरफ से ज़बरदस्त हमले हुए हैं लेबनान में, बल्कि शायद पिछले कुछ वक्त की सबसे बड़ी एयर स्ट्राइक इजरायल ने लेबनान में की है। वहीं दूसरी तरफ hezbollah ने भी ताबड़तोड़ रॉकेट से हमले किए हैं उत्तरी इजरायल में। हम सबसे पहले जो इजरायल के हमले हैं उसकी बात करें। देखिए कल रात को असल में हुआ ये कि ऐसा बताया जा रहा है कि उत्तरी इजरायल पर लेबनान की तरफ से काफ़ी सारे रॉकेट्स hezbollah ने फायर किए। देखिए दो हमने देखा कि पिछले तीन चार दिनों में जो अटैक्स हुए लेबनान में, पहले पेजर अटैक हुआ, फिर वॉकी टॉकीज़ में अटैक हुए, लैपटॉप्स में अटैक हुए। उसके बाद ऐसा बताया जा रहा है कि कल रात को hezbollah की तरफ से काफ़ी सारे रॉकेट्स जो हैं वो बदला लेने के उद्देश्य से फायर किए गए उत्तरी इजरायल पे, और उसके चंद मिनटों के बाद ही idf ने बड़ी एयर स्ट्राइक की है लेबनान में। और बताया जाता है कि करीब 100 ठिकाने hezbollah के जो हैं वो तबाह कर दिए गए हैं और करीब 100 रॉकेट बैरल्स जो है वो इसमें बर्बाद हो गए हैं। 30 मिसाइल लॉन्चर्स जो है वो पूरी तरह से तबाह कर दिए गए हैं। बताया जा रहा है कि ये इजरायल की तरफ से, idf की तरफ से पिछले कुछ वक्त की सबसे बड़ी जो है एयर स्ट्राइक है। अच्छा, एक गौर करने वाली बात नीलू ये भी है कि नसरल्लाह जो है hezbollah के चीफ हैं, ये कल भाषण दे रहे थे, एड्रेस कर रहे थे। इसमें इन्होंने कहा, इसमें जो नसरल्लाह का कहना है मैं आपको वो बताना चाहूँगा कि <clears throat> इन्होंने कहा कि इजरायल ने इन हमलों की ये जो बात कर रहे हैं नसरल्लाह, इस जो पेजर अटैक्स हुए, जो वॉकी टॉकीज़ में अटैक हुए, उसके बाद ये बयान दे रहे थे। और नसरल्लाह ने कहा कि इजरायल ने इन हमलों के साथ सारी हदें पार कर ली हैं, यह जनसंहार लेबनान के लोगों के खिलाफ इजरायल की जंग की शुरुआत है। देखिए नसरल्लाह खुद ये कह रहे हैं कि एक प्रकार से ये जंग की शुरुआत हो चुकी है। इसके अलावा उन्होंने इजरायल को धमकी देते हुए कहा है कि पिछले दो दिन में जो हमले हुए उसके लिए इजरायल को कड़ी सजा दी जाएगी। अगर इजरायली सैनिक दक्षिणी लेबनान में घुसते हैं तो ये hezbollah के लिए बदला लेने का ऐतिहासिक मौका होगा। देखिए जब ये नसरल्लाह भाषण दे रहे थे, गौर करने वाली बात ये भी है, जब नसरल्लाह ये एड्रेस कर रहे थे, भाषण दे रहे थे, उसी समय इजरायल के तीन फाइटर जेट्स लेबनान की सीमा के अंदर मंडरा रहे थे। यानी देखिए ये पूरा इलाका जो है वो।
एक नए बहुत बड़े युद्ध की की तरफ बढ़ रहा है, जिसकी हम ये कह सकते हैं कि एक प्रकार से शुरुआत भी हो चुकी है।
अगर hezbollah की बात की जाए, जिस तरह से लगातार लेबनान में हमले हो रहे हैं, वेस्ट बैंक में भी हमले हो रहे हैं, तो अब ऐसे में आप क्या देख रहे हैं? hezbollah और iran और बाकी प्रॉक्सीज की बात की जाए तो किस तरह से अब ये लोग आगे आने वाले दिनों में अपनी स्ट्रेटजी प्लान कर सकते हैं?
देखिए नीलू, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये पिछले चार पाँच दिनों में जो लेबनान में हुआ, जिस तरह से अटैक्स हुए, पेजर अटैक हुए, वॉकी टॉकीज में अटैक हुए, जो ये इलेक्ट्रॉनिक वॉर था, उसके बाद से बदले की आग जो है बहुत ज़्यादा है hezbollah के अंदर, बहुत ज़्यादा गुस्सा है। वो इसराइल पे हमला करने के लिए लड़ाके उसके बिल्कुल तैयार हैं। और इसी क्रम में देखा जाए तो बीती रात जो है वो एक बार ज़बरदस्त रॉकेट अटैक्स हुए उत्तरी इसराइल में। hezbollah का दावा है कि कई सारे इसराइल के जो सैनिक अड्डे हैं वो तबाह कर दिए गए हैं, उसमें कई सैनिकों की मौत भी हुई है, लेकिन अभी इसराइल इस बारे में कुछ कहने को तैयार नहीं है। और इसके फ़ौरन बाद इसराइल की तरफ से जो है वो स्ट्राइक की गई। अब देखिए, जो हम गाज़ा के साथ गज़ा के साथ जो में हालात जो हम देख रहे थे, जिस तरह से इसराइल जो अटैक कर रहा था लगातार गज़ा में और hamas और इसराइल का जो वॉर चल रहा था, अब उसने जो है hezbollah वर्सेस इसराइल का रूप ले लिया है। और देखिए पिछले तीन दिनों में जो अमेरिका की तरफ से कोशिश हो रही थी कि किसी तरह से डायरेक्ट वॉर लेबनान और इसराइल के बीच में ना हो, hezbollah के साथ सीधा वॉर ना हो, अब वो कोशिश जो है पूरी तरह से फेल होती नज़र आ रही है। अब कुल मिला के मामला ये है कि देखिए hezbollah अब भारी दबाव में है। जिस तरह से अटैक्स इसराइल की तरफ से हुए, पहले तो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर अटैक्स कहा जाए इसे, उसके बाद बीती रात को जो एयर स्ट्राइक हुई है, ये बहुत बड़ी एयर स्ट्राइक है, इसमें hezbollah के सौ से ज़्यादा ठिकाने तबाह हुए हैं। और इतना ही नहीं, आप देखिए वेस्ट बैंक में भी बीती रात जो है वो बहुत ज़बरदस्त स्ट्राइक इसराइल ने की है, idf ने की है। idf ने इसका वीडियो भी जारी किया है। उस वीडियो में इसराइल ने दावा किया है कि करीब सात जो है फ़िलिस्तीनी लड़ाके जो है मारे गए हैं इसमें। तो चाहे लेबनान हो चाहे वेस्ट बैंक हो, इसराइल जो है बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है और ऐसा लगता है कि एक प्रकार से एक बड़े वॉर की शुरुआत इसराइल ने कर दी है। अब आगे क्या होगा ये एक बड़ा सवाल है। ऐसा अंदेशा जताया जा रहा है कि hezbollah की तरफ से बड़ा पलटवार हो सकता है इसराइल पे। और आज की रात अगर स्पेसिफिक कहें नीलू, तो देखिए आज की रात जो है वो बड़ी भारी लगती है, क्योंकि हिज, आ, हो सकता है कि hezbollah की तरफ से एक बार बदला लेने की बड़ी कोशिश हो और हम आज रात को फिर देखें कि आ, उत्तरी इसराइल पे खास तौर पे जो है वो बड़े स्ट्राइक हो सकती है। देखिए नसरल्लाह ने पहले भी कहा है कि जो उत्तरी इसराइल है वहाँ पर अगर लोग चाहते हैं कि वो वापस आके वहाँ पे बस पाएँ तो हम ये नहीं होने देंगे और उत्तरी इसराइल से अब जो इसराइल के लोग हैं उन्हें भूल जाना चाहिए उस इलाके को। तो देखिए उत्तरी इसराइल जो है ये निशाने पे है hezbollah के, और हो सकता है कि अगले कुछ दिनों में या हो सकता है आज की रात ही, हम कल इस पे बात करेंगे, हो सकता है कि बहुत बड़ी स्ट्राइक इसराइल के ऊपर हो जाए। आपको ये बताना चाहूँगा कि इसराइल के जो रक्षा मंत्री हैं योव गैलेंट, उनकी तरफ से एक बयान आना बयान आया है। उन्होंने कहा है कि ये जो पूरा युद्ध है ये अब एक नए चरण की तरफ बढ़ चुका है, ये एक नए चरण में प्रवेश कर चुका है। तो देखिए अब iran की क्या स्ट्रेटेजी होगी। hezbollah के ऊपर तो दबाव है ही और इजरायल ने जो अटैक्स किए हैं लेबनान में hezbollah के ठिकानों पे, उसके बाद अब बड़ा सवाल ये है कि iran और उसके प्रॉक्सी बाकी के जो संगठन हैं, houthi की तरफ से क्या कार्रवाई होती है। हमने अभी देखा था हाल ही में houthi की तरफ से जो है मिसाइल स्ट्राइक हुई और वो इजरायल की धरती पे गिरी भी, तो ये एक बड़ी बात थी। तो अब हो सकता है कि प्रॉक्सीज की तरफ से कोई बड़ी बैठक हो और एक नई स्ट्रैटेजी बनाई जाए इजरायल को इंगेज करने की, कि देखिए एक तरफ hezbollah है, एक तरफ houthi है, hamas है। अब ये संगठन अगला इनका स्टेप क्या होगा? क्या ये फौरन किसी प्रकार का एक रिटेलिएशन होगा hezbollah की तरफ से या houthi की तरफ से, या फिर कोई एक बड़ी स्ट्रैटेजी के तहत बात आगे बढ़ती है? ये एक देखने की बात होगी। लेकिन इस पूरे लिहाज से अगले एक दो दिन इस लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या hezbollah किसी तरह की पलटवार की कार्रवाई करता है या इजरायल की तरफ से अगला कोई कदम क्या होता है। देखिए पहले पेजर अटैक्स होते हैं, अगले दिन जो है वॉकी टॉकीज, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में अटैक्स होते हैं और उसके बाद एयर स्ट्राइक होती है। तो ये ऐसा लगता है कि ये एक तरह से एक बिल्कुल स्ट्रैटेजी के साथ इजरायल आगे बढ़ रहा है और स्ट्रैटेजी के तहत ये अटैक्स हुए हैं। अब इसमें अगला कदम क्या होगा, इसके लिए थोड़ा सा वेट करने की ज़रूरत है। और हो सकता है कि जैसा कि एक्सपर्ट्स मान रहे हैं कि, और हमने आप हमने कल बात भी की थी कि खा, खासकर पुतिन की तरफ से भी बयान आया था कि हालात जो है वो हाथ से बाहर जा रहे हैं और एक बहुत बड़े महायुद्ध की शुरुआत हो सकती है इस पूरे रीजन से। तो अब कुछ कुछ ऐसा ही होता दिखाई दे रहा है। तो अगले 24 से 48 घंटे ये बहुत अहम होने जा रहे हैं, ये तय कर देंगे कि ये पूरा मामला जो है वो क्या किसी बड़े वॉर की तरफ आगे बढ़ता है या नहीं।